सुप्रभात छात्रों, आज हम कक्षा आठ हिंदी व्याकरण संबोध शीर्षक शब्द मंजूषा अथवा शब्द विचार में विलोम शब्द का अध्ययन करेंगे। अब विलोम शब्द किसे कहते हैं? अपोजिट वर्ड्स, जैसे पुअर, रिच, आपने अंग्रेजी विषय में अध्ययन किया है। और इसमें राजा का रंग, प्रत्यक्ष का परोक्ष, क्रय का विक्रय, आयात का निर्यात। और कक्षा सिक्स और सेवन में आपने थोड़े थोड़े पढ़े और कुछ आसान शब्दों के बारे का विलोम शब्द पढ़ा, लेकिन एट में जैसे जैसे आपका लेवल बढ़ता जाएगा वैसे वैसे शब्दों का क्रम भी थोड़ा सा थोड़ा सा कठिन होता जाएगा। उससे घबराने की जरूरत नहीं है और हमें अध्ययन करना है और समझना भी है। अलग अलग उदाहरणों के माध्यम से हम जानेंगे। विलोम शब्द किसे कहते हैं? किसी शब्द का विपरीत। देखिए, भाषा विज्ञान में, भाषा में अलग अलग शब्दों का बनना, ठीक है, वह किसी तरीके से बनता है। जैसे विलोम शब्द बनता है, उपसर्ग लगकर बन जाता है, प्रत्यय लग करके बन जाता है, वचन लग करके बन जाता है, ठीक है, क्रिया से बन जाता है। यह सब इस तरह से शब्दों का अलग अलग भाषा विज्ञान में बनता है। ठीक उसी प्रकार विलोम शब्द किसी शब्द का विपरीत, अपोजिट या उल्टा अर्थ बताने वाले शब्द को विलोम शब्द या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। किसी शब्द का विलोम करते समय ध्यान देना है, ध्यान दें कि यदि शब्द तत्सम है तो विलोम भी तत्सम में होगा, बता चुका हूँ। जैसे कुरूप का खूबसूरत अर्थ तो ठीक हो सकता है, परंतु विलोम कुरूप का सुस्वरूप होगा, खूबसूरत का बदसूरत होगा। आपने उसमें भी देखा है, किसमें? सीरियल में, मोटू पतलू, मोटू है तो पतलू, मोटा है तो पतला। उसमें वह बोलता है ना, कौन? मोटू। खुशबू समोसे की, खुशबू का क्या होगा? बदबू होगा। खूबसूरत का बदसूरत होगा। इस तरह से हमें विलोम शब्दों के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है और भी उदाहरण के तौर पे दिया जा रहा है। और आप पाठ्य पुस्तकों में भी जो शब्द पढ़ते हैं, जो विलोम शब्द लायक शब्द होगा, लायक, नालायक, लायक मतलब अच्छा, नालायक मतलब बुरा, ठीक है। इस तरह से जैसे काला का गोरा, ये सजीव रूप में हुआ, लेकिन काला, काले का सफेद, काले काले बादल आसमान में छाए हैं, बादल क्या है? नॉन लिविंग थिंग है, तो उसका सफेद बादल भी हमें दिखते हैं। काला का सफेद भी होगा, काला का गोरा भी होगा। गोरा होगा तो क्या, गोरा मनुष्य होता है तो वह लिविंग थिंग में प्रयोग होगा, यह भी हमें ध्यान रखना है।
और भी विलोम शब्दों का हम अध्ययन करेंगे। उदाहरण के लिए कुछ विलोम शब्द दिए जा रहे हैं। देखिए, यह तो एक एग्जाम्पल के रूप में दिए जा रहे हैं, लेकिन आपको भी अपने विवेक के अनुसार उनका अध्ययन करना है जो पुस्तक में दिया हुआ है। जो हम पाठ्य पुस्तक में कोई पाठ पढ़ते हैं उसमें वह शब्द आता है तो उसका भी ध्यान रखना है। जड़, चेतन, मरना, जीना, अच्छा, बुरा, तन, बैड, गुड, बैड होता है। हिंसा, अहिंसा। अब यहाँ पर देखिए, यह जो वर्ड है अहिंसा, इसमें उपसर्ग लगा। अ कौन सा लगा? उपसर्ग लगा, तो विलोम, उपसर्ग लगने से भी विलोम शब्द बन जाता है। और उसी तरह और भी शब्द होगा, धर्म, अधर्म, शुभ, अशुभ, हम्म, आदर, निरादर, निरुपसर्ग लग गया। और भी शब्दों का हम आपको बता रहा हूँ। आक्रमण, रक्षा, आक्रमण, और उसका विलोम हुआ राज्य। आदि, अंत, आदि आरंभ होना और अंत इंड। अमीरी, गरीबी, देखिए अमीरी है, गरीबी है, ई प्रत्यय लगा, दोनों में ई प्रत्यय वाला बना, ठीक है, लेकिन अमीर होगा तो उसका गरीब होगा, ठीक है। स्वामी, सेवक, स्वामी का सेवक, मालिक जब होगा तो उसका नौकर हो जाएगा, यह भी ध्यान रखना है। स्वामी, सेवक, जो वर्ड जैसा रहेगा उसका विलोम शब्द वैसा ही होगा। सम्मान, अपमान, बंधन, मुक्ति, गुलामी का आजादी होगा, आजादी का गुलामी होगा। मृत्यु, जन्म, डेथ, बर्थ, खरा, खोटा, जब खरी लिखा होगा तो खरी खोटी हो जाएगा फिर। गुण, दोष, मारना, बचाना, शुरू, खत, आरंभ, समाप्त, मालिक, नौकर, आपको बताया अभी, स्वामी, सेवक, मालिक, नौकर, राजा, रंग, नवीन, प्राचीन, नया का पुराना होगा, नवीन का प्राचीन, जो वर्ड जैसा है उसका विलोम शब्द वैसा, नया का पुराना, नवीन का प्राचीन। अल्प, अधिक, अधिक, अल्प, थोड़ा का भी अधिक होता है। और भी शब्दों को हम देखते हैं क्रमशः। महात्मा, महान आत्मा जो है अच्छे कार्यों के लिए महात्मा कहते हैं। दुरात्मा, बुरे कार्य करने वाले को दुरात्मा कहते हैं। बदनामी, बुरे काम में जिसका नाम हो बदनामी। नेक नामी, अच्छे काम में नामी। हित, अहित, अभी बताया आपको, हित अहित उपसर्ग लग के भी विलोम शब्द बना। कुपात्र, सुपात्र, यहाँ भी उपसर्ग लगा है, कुपात्र और सुपात्र, कु भी उपसर्ग है और सु भी उपसर्ग है। हास्य, रुदन, हंसना का रोना होगा, लेकिन हास्य कौन सा वर्ड है? तत्सम वर्ड है, तत्सम का तत्सम में हो रहा है, हास्य और रुदन। गुप्त, प्रकट, ठीक है, गुप्त छिपाना, प्रकट दिखाना।
स्वदेश, विदेश, स्वदेश अपना देश, विदेश फॉरेन कंट्री। हल्का, भारी, भारी का हल्का, हल्का का भारी। खटास, मिठास, भाववाचक संज्ञा वाला शब्द, खटास हुआ, मिठास हुआ, मीठा का खट्टा होगा और खटास का मिठास होगा। हार, जीत, फिर उसके बाद हारना और जीतना। संन्यासी, गृहस्थ। लालिमा, कालिमा, सुबह सुबह आकाश में लालिमा छा जाती है, जब बादल छाते हैं तो वहां पर कालिमा छा जाती है, अभी ध्यान रखना है। स्वाधीन, पराधीन, गुलामी का आजादी हुआ लेकिन स्वाधीन का पराधीन हो गया। तुलसीदास ने लिखा है ना एक चौपाई में, पराधीन सपने हो सुख नहीं, मतलब गुलामी में रहना में सपने में भी सुख नहीं मिलता है। स्वाधीन, भारत में बहुत विकास का काम हुआ है, स्वाधीन, फ्रीडम, इंडिपेंडेंस। सहज, असहज, सहज सरल तरीके से, असहज कठिनाई से। सबल, निर्बल, सबल शक्तिशाली, निर्बल शक्तिहीन। सभी, सभ्य, असभ्य, सभ्य का अच्छे आचरण वाला को सभ्य बोलते हैं, जो अच्छे आचरण नहीं उसको असभ्य कहते हैं। सदाचार, दुराचार, सदाचार अच्छे आचरण वाला, दुराचार बुरे आचरण वाला। सरस, अच्छा, नीरस जिसमें रस न हो, सरस जिसमें रस हो, जिसमें आनंद आता हो। हम गुजराती भाषा में प्रयोग कर बहुत सरस, बहुत सारो बोलते हैं ना ऐसा। सरस, नीरस, धनी, रिच, निर्धन, सुमति, कुमति, सुमति अच्छे विचार वाला, कुमति रामायण में भी जिसके विचार अच्छे नहीं हैं, जो मिलजुल कर नहीं रहता है। तुलसीदास ने भी लिखा है, जहाँ सुमति तहाँ संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तहाँ विपत निधाना। जहाँ अच्छे विचार के लोग रहते हैं, मिलजुल कर रहते हैं, वहाँ पर समृद्धि समृद्धि है। जहाँ पर अच्छे विचार के लोग नहीं रहते वहाँ दुख ही दुख है। क्रमशः और भी शब्दों के विलोम शब्दों के बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। क्रय, विक्रय, क्रय मतलब खरीदना, विक्रय मतलब बेचना। मधुर, कटु, मधुर मतलब मीठा, कटु मतलब कड़वा। सुयोग, वियोग, सुयोग सुंदर, योग मिलने का, वियोग मतलब बिछोड़ना भी होता है। शत्रु, मित्र, इनिमी, फ्रेंड। सुर, असुर, सुर मतलब देवता, असुर मतलब राक्षस। नूतन, पुरातन, नूतन मतलब नया, पुरातन मतलब पुराना। देखिए नवीन का प्राचीन होता है, नया का पुराना होता है, लेकिन नूतन का पुरातन होगा। जब नूतन पूछा जाएगा उसका पुरातन लिखना है, नया का पुराना लिखना है, नवीन का प्राचीन लिखना है। मुख्य, गौण, मुख्य मेन, गौण, जो मेन नहीं है, साधारण है, गौण का मतलब। प्रलय, सृष्टि सृष्टि का प्रलय प्रलय का सृष्टि सृष्टि मतलब निर्माण करने वाला, बनाने वाला, प्रलय, विनाश, यश, अपयश, यश जब अच्छे कार्य कार्य करने पर अपयश मिलता है और बुरे कार्य करने पर अपयश मिलता है। वादी, प्रतिवादी, जैसे कोई मुकदमा होता है, कोई केस फ़ाइल होता है तो उसमें वादी और प्रतिवादी होते हैं। तरुण, वृद्ध, तरुण मतलब यंग पर्सन, वृद्ध ओल्ड पर्सन। स्वच्छ, क्लीन, डर्टी, मलिन। स्वच्छ का मतलब हुआ क्लीन और मलिन का हुआ डर्टी। श्वेत, उजला या सफ़ेद, उसका उल्टा हो गया श्याम। काला का सफ़ेद होगा या गोरा होगा। ज्येष्ठ का कनिष्ठ होगा। ज्येष्ठ सीनियर, कनिष्ठ जूनियर। सुकर, दुष्कर। सुकर मतलब अच्छी तरह से करना, दुष्कर अच्छे कार्य, दुष्कर कठिन कार्य। प्रशंसा पेरिस, निंदा कंडेम करना। सशक्त जो बिल्कुल बलशाली है, अशक्त निर्बल बलहीन। स्वाभाविक अस्वाभाविक, कोई स्वाभाविक तरीके से काम हो जाता है। अस्वाभाविक जो अच्छा लगे वो स्वाभाविक, हमारे स्वभाव के अनुसार। एक प्रत्यय लगा है इसमें और उपसर्ग के लगने और प्रत्यय के साथ, उपसर्ग और प्रत्यय के साथ अस्वाभाविक शब्द हुआ।
विलोम शब्द के बारे में और भी अध्ययन हम अपने पाठ्य पुस्तक में करेंगे। जो भी हमारा वसंत भाग दो है, उसमें भी आने वाले शब्दों का विलोम शब्दों के बारे में जानकारी विस्तार से प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।